सच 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 से आत्व उप मोख मंतरी ति उनोंने कहा कि वो रेल्वे मंतरी से बात किए वो प्राइब्ड के स्च सवंध है कि समस्यारे समाश्य हे अचानक जोड़ा गया ता उससे महत होगे हुस header प्रभान मंतरी का इंटरफेर Herrens था जिस वजय आसानी से हुआ अब बातों को समझे इसमें गलती रेल मंतरी ये परधान मंतरी के ओर से नहीं थी इसमें गलती आरार्बी के ओर से थी आरार्बी को इस्टूडेंट की समस्याओं से मतलब नहीं था और आरार्बी भी कुछ चीजों से जूज रही थी उसको इतने बड़े एक्जाम को कंड़ पूपनी जल्दी नहीं मिल रही थी लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये राज्यों में हो रहे हैं चुनाओ के मत्तेर रजर ऐसा decision लिया है ये गलत है देखिए ये किसी teacher या student का statement नहीं है ये political motivated statement है हम बताते हैं क्यों ऐसा नहीं होगा railway को अपनी बात क्यों माननी ये जो संसोधन और committee बनाई गई है और ये जो decision लिया गया है कि 20 गुना result और CBT2 group D से हटाए जागा ये rail मंत्री का decision है और इसमें PMO involved है न की RRB का अगर RRB का रहता है तो RRB मनमानी करती लेकिन उसके उपर PMO का deadline है PMO जिस date को दे दी उसको हर हाल में मानना है इसलिए आड ने किसी दूसरे ने नहीं किया हो किया रहे का कोई भुकतेनी student आपके लिए हम खड़े आपकी हर मांगों को हम शुरू सही उठाते आएं लेकिन जब हम वहाँ जाते हैं मंतराले में बात करने के लिए या बोर्ड आफिस में बात करने के लिए तो हम क्या जबाब दे कुछ भी यूटूब वाले हैं कुछ भी लीग देते हैं ऐसे चीजों से आप बचिए किसी भी डिश्टिक का कोई भी लड़का कल कोई भी प्रोटेस्ट जा वॉयलेंस नहीं करेगा हम कोई भी सिख्चक्ष भाण हो या कोई टीचर सारे teacher पहशान है कि कल के protest को कैसे भी रोकिये सारे teacher से भी कहते हैं कि आप लोग ततकाल वीडियो release कीजिए कि कल कोई भी student किसी भी district का हो railway को intelligence मिला है railway intelligence वाले हमको कह रहे हैं कि गोरखपुर के कुछ लड़के करें गोरखपुर के लड़की का अलग से हैं कहीं के भी विहार नवादा नलंदा कहीं के भी हैं कल कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे आपकी मायगों को माना जा चुका है हम बता रहे हैं कि पीसमें पीमो ने इस बात को माना है न कि RRB अगर बोलती तो हम भी कहते कि हाँ आप समने बहुत साथ दिया, हम लोग ने भी आपका साथ दिया, सारे teachers का भी साथ दिया, आप समलोग को हाथ जोड़के धनवाद कहते हैं, लेकिन सारे students के कहते हैं, जो भी लड़कों पर case हुगा है, अभी उसको हम लोग लीगल तोर पे देख रहे हैं कि उन्हीं student के साथ क्या होगा और जो हम लोग के उपर FIR हुई है उस पे खुद प्रसासन DM और SP साथ जो भी पटना के हैं उन्होंने खुद कराए कि हर teacher को वो अपने बातों को कहने देंगे actually उन लोगोंने गलत news देखा है जिस आधार पर उन्होंने बताए गया है बाद में अभी coaching association के पूरी team गई थी उन्होंने legal दिखाया तो उन लोगोंने भी accept किया है कि वो हम बातों को समझेंगे जब हम लोग वहाँ बात करेंगे तो बताएंगे आगे हम लोग क्या action लिया जाता है हम आपको बताएंगे हम आपके साथ हैं आप लोग हमेशा रही हम आपकी हर बात उठाते आये लेकिन अभी हमारे उपर सबसे बड़ी जिमेदारी है कि 28 तारीक को कुछ नहीं होना चीज़, क्योंकि अगर 28 तारीक को कुछ होगा तो फिर हमको जवाब देना ही नहीं बन पाएगा, क्योंकि आपकी हर बातों को माल लिया गया, हाँ, हवारी गिरफ्तारी या किसी टीचर क कि गिरफ्तारी होगी की नहीं होगी, FIR वापस होगा की नहीं होगा, यह सारी चीज़े जब हम वहाँ बैठेंगे प्रसासन पर जो डिसीजन होगा हम आपको बता देंगे, वरना फरजी निउज पे आप लोग ध्यान नहीं देंगे, आप बाबु बात समझेए, इतना प्र पुलिस कुछ भी कारवाई करती है हमारे उपर हम आपको बताएंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है, पुलिस प्रसासन भी पढ़ी लिखी होती है, ऐसा नहीं है कि जो वहाँ पर बैठेंगे, वो आपकी तरह स्टूडेंट नहीं रहोंगे, वो भी समझते हैं, उन लोग की जिमे साथ खड़े हैं, हम आप सब को भी कहते हैं, आप लोग को धन्यबाद, और प्रसासन को भी कहते हैं, कि देखिए, अगर हमारे नाम से कोई ID बनी है, तो वो हमारी नहीं हो सकती है, अगर कोई बराक ओबामा के नाम से ID बना के कुछ बनाता है, तो उसमें बराक ओबामा को आप अरेष्ट या एफाई या नहीं कर सकते, तो आप पहले उसकी सकता है कि जाच किजी, रही बात खांसर का नाम क्यों आ जाता है, तो भाईया एक बताओ, कि विद्यार्थी का इसू रहेगा, टीचर का नाम नहीं आएगा, आप पूजा करिएगा, और गड़े जी का न हम बाजी लगा देंगे अपनी जान की, जभ जब बात आएगी हिंदुस्ताइन की, तो कल बात हिंदुस्ताइन की है, हाच जोडते है, कल कोई लड़का प्रोटेस्ट में भाग नले, प्लीज कहते हैं, और हर टीचर से कहते हैं, आप जहाँ भी है, कसमीर से कन्या कुमारी तक हैं और नाचल परदेश से गुजराब तक हैं हर टीचर अपने स्टूडेंट को समझाए कि कल किसी भी तरह का प्रोटेश्ट नहीं हो वरना स्टूडेंट के आड़ में कुछ उपद्रवी लोग आके तोड़ फोड मचा देंगे और बदनाम होंगे स्टूडेंट और हम आज भी फिरी में पढ़ाते हैं विकलान बच्चों से हम लोग फीस नहीं लिए हैं लेकिन फिर भी हम लोग को माफिया का जाता है और कल को अगर कोई प्रोटेश्ट में कुछ हो गया तो हम लोग को तालिबानी कहने लगेगा तो बताइए क्या यह अच्छा लगेगा सार 22 जनवरी का प्रोटेश्ट किसी भी स्टूडेंट या ठीचर का नहीं है बस हम बता दी हैं आपको पढ़ाई कीजिए और आपका जो रेलवे बोर्ट बटी है वो डिसीजन लेगी क्योंकि इसमें पीमो रेल मंत्री और प्रधान मंत्री भी इन्वाल्व है जो गलतिया हु झाल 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 झाल